आप लोग बिल्कुल भी परेशान मत होइए, पेपर का नोटिफिकेशन जल्द आएगा और मुझे पूरा भरोसा है आप लोग इस बार इस पेपर को बिल्कुल फाड़ के रख दोगे, बिल्कुल चीर के रख दोगे। अगर आप सच्ची लगन के साथ, सच्ची दृढ़ता के साथ, सच्ची कंटिन्यूटी के साथ, ईमानदारी के साथ तैयारी कर रहे हो तो ये पेपर इस बार आपके हाथों से छूटने वाला नहीं है। मुझे पता है आप सिंगल डबल पे विश्वास नहीं करते हो, मुझे पता है कि आप लोग सिर्फ और सिर्फ छक्के पे डिपेंड हो और छक्का मार के ही रहोगे। इस बार ये वाला चांस आप बिल्कुल भी नहीं खोओगे। तो ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगी तो मेरे चैनल को सपोर्ट और लाइक शेयर सब्सक्राइब भी जरूर करना। इस पे आज मैं EXAM डेट के बारे में बताना चाहूँगा, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट की ये परेशानी है कि भैया EXAM होगा तो होगा कब। भैया हम आज से भी तैयारी करते हैं, क्या हमारा EXAM PASS होगा या नहीं? भैया आप अच्छे से डिटेल में बताइए। वीडियो में जाने से पहले जय हिंद साथियों, दीपक कोहली this side, स्वागत है आपका मेरे चैनल KOHLI JOBS INFO में। तो कैसे हो आप सभी भाई और बहन, चलिए वीडियो की ओर चलते हैं। सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा, देखिए वैकेंसी लगातार इतनी लेट हो रही है, नोटिफिकेशन पे नोटिफिकेशन आ रहे हैं, कभी कुछ अखबार में कटिंग आ रही है, कभी कुछ अखबार में कटिंग आ रही है। आप ये जानते हैं कि 2024 में क्या होने जा रहा है और भर्ती किस कारणवश लेट हो रही है, वो सभी लोग जानते हैं जो कि लगातार न्यूज़पेपर पढ़ते हैं या न्यूज़ वगैरह देखते हैं या दुनिया इंडिया से परिचित है। तो वैकेंसी क्यों लेट हो रही है वो आप सभी लोग जानते हैं। भैया आज से हम तैयारी करेंगे तो क्या हमारा EXAM PASS हो जाएगा या नहीं? हाँ भाई हो जाएगा। देखिए अभी तक आपके अप्लाई फॉर्म नोटिस आया नहीं है, नोटिस आया नहीं है, तो नोटिस अगर अगस्त में भी आता है, अगर मान लिया जाए आपका नोटिस अगस्त में आता है, देखिए अब हम सपोज कर सकते हैं डेट हमें नहीं पता लग पा रही है, ना कोई हमें बता रहा है। वो इसलिए नहीं बता रहा है क्योंकि वहां ही कंफर्म नहीं हुई डेट। अगर वहां कंफर्म होगी तो जब ही तो हमें कोई बताएगा, वहां कंफर्म नहीं हुई है तो वो थोड़ी ना बता देंगे कि आज से होगा कल से आएगा। और मैं अपनी तरफ से व्यूज बटोरने के लिए आपसे कह दूंगा कि 15 तारीख से होंगे जुलाई के, अगस्त के 15 तारीख से होंगे, ऐसा नहीं है। अगर ऐसे में झूठी झूठी खबरें आपको देने लगा तो आपका जो विश्वास मुझ पर अभी तक का बना बना हुआ है वो शायद आगे जाके ना बने। इसलिए मैं आपको फालतू की बातें नहीं बताता हूँ कि पेपर की डेट 15 तारीख है या 14 तारीख है, नहीं। ऊपर से जानकारी मैंने इकट्ठा करने की कोशिश की, लेकिन ऊपर भी अभी तक डिसाइड नहीं हुआ कि भर्ती कराएं तो कराएं कब, इसलिए हमें भी वो इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पा रही है, इसलिए मैं आपको नहीं बता पा रहा हूँ। लेकिन कई सारे स्टूडेंट जो न्यू स्टूडेंट जुड़े हुए हैं वो आस लगाए बैठे हैं, क्योंकि उनका सपना है खाकी वर्दी धारण करने का, क्योंकि बहुत मज़ा आता है खाकी वर्दी को पहनने का, उसमें बहुत लोगों के सपने जुड़े हुए हैं कि हमें खाकी वर्दी धारण करनी है और वो स्पेशली यूपी पुलिस के लिए। यूपी पुलिस का खाकी वर्दी का दबदबा बाकी वर्दियों से बहुत अलग है, ठीक है। आपकी वैकेंसी और जो लोग आज से तैयारी कर रहे हैं, मैं कहना चाहूँगा वो आज से भी तैयारी करते हैं ना, उनका एग्जाम 100% पास हो जाएगा अगर वो सच्ची लगन से दृढ़ता के साथ कंटिन्यूटी बनाते हुए चलते हैं तो उनका एग्जाम भी 100% सफल हो जाएगा, है ना। ऐसा कोई वो नहीं है। देखिए अगर नोटिफिकेशन अगस्त में आता है तो 4 महीने मान लीजिए, वैसे 3.5 महीने होते हैं, तो आपका पेपर भाई 2023 से पहले अब नहीं होगा। 2023 से पहले नहीं होगा। 2023 में जरूरी नहीं है कि वो जनवरी में हो जाए, ऐसा कुछ मैंने नहीं बोला कि जनवरी में हो जाए। 23 में वो कभी भी करा सकते हैं, लेकिन 23 से पहले, 23 से पहले की मैं गारंटी लेता हूं कि 23 से पहले आपका पेपर नहीं होने वाला है। तो आराम से अपनी तैयारी करिए। आराम से तैयारी करने का मतलब ये नहीं है कि एक सोते सोते एक दिन में आप एक एक दो दो घंटा पढ़ें। आराम से मतलब है फोकस ना हारें अपना, घबरा के जल्दी जल्दी ना पढ़ें। अगर हम कोई भी चीज़ घबराते हुए पढ़ते हैं या अलग अलग विचार सोचते रहते हैं मन में, जो जो हम पढ़ा पढ़ते हैं रोज वो अक्सर भूल जाते हैं। जब आप पढ़ने बैठो केवल पढ़ाई में ही आपका ध्यान रहे, बाकी आलतू फालतू जगह ना रहे कि यार मेरा इस बार पेपर होगा नहीं होगा, मेरे प्रैक्टिस सेट में नंबर नहीं आ रहे तो पेपर में कैसे आएंगे, ये, ये ख्याल आते रहते हैं। आपको अपने मन में पूरे दिन ये ख्याल दोहराते रहना है कि भाई मैं कभी भी नहीं भूलता हूँ, मुझसे पेपर होगा, मैं 100% ये जॉब लेकर रहूँगा, मैं कभी भी नहीं भूलता हूँ। चाहे भूल जाओ लेकिन ये बात हमेशा दोहराती रहनी है। मैं भी भूला करता था, आप ही की तरह टेंशन में रहता था, परेशान रहता था, लेकिन मैंने एक दिन कुछ मोटिवेशन वीडियोस देखी और उससे पता लगा भैया मैंने लाइन दोहराने की कोशिश करी कि मैं कभी नहीं भूलता, और उससे मेरी लाइफ में बहुत सारा बदलाव हुआ और वाकई में ही मेरे में बहुत प्रोग्रेस देखने को मिली उस लाइन को पढ़ते पढ़ते, बोलते बोलते। और अपने आप को मोटिवेट सिर्फ और सिर्फ आप कर सकते हो, भैया की ज़रूरत नहीं है मोटिवेट आपको बार बार करते रहें। आप भैया से कहीं गुना अच्छे हो, बेटर हो और कहीं गुना ऊपर आप आगे जाओगे। बस आपको अपने अंदर देखना है, अपने टैलेंट को पहचानना है और अपने आप को खुद मोटिवेट करिए। भैया आपको मोटिवेट करें ये हमेशा ज़रूरी नहीं है, अपने आप को आप मोटिवेट करिए, आप भैया से कहीं गुना आगे हो। तो पेपर भाई आपका 2023 से पहले नहीं होगा। और जो लोग आज से भी तैयारी कर रहे हैं ना, आज से, तो भाई वो भी एग्ज़ाम पास कर लेंगे, एग्ज़ाम वो भी 100% पास कर लेंगे, डरने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। यूपी पुलिस का पेपर 300 नंबर का है, इसमें 1/4 नेगेटिव मार्किंग भी रहती है। फिजिकल इसका क्वालिफाइंग नेचर होता है, ठीक है। पेपर के मार्क्स जो होते हैं ना, इसके बिल्कुल लास्ट में बाद में दिखाए जाते हैं, शुरुआत में नहीं दिखाए जाएंगे। शुरुआत में क्वालिफाई जब आप कर लोगे तो उसमें आपको फिजिकल के लिए बुला लिया जाएगा, वहां नापतोल हो गया और अगले दिन से आपके दौड़ वगैरह शुरू हो जाएगी। ये मैं क्लियर करना चाहता हूं क्योंकि कई सारे न्यू स्टूडेंट हैं जो कि उनको बहकाया जा रहा है। और एक बात और जो प्रश्न बहुत सारे लोगों का है कि भैया इसमें डिप्लोमा वगैरह मांग रहे हैं क्या? मैं कहना चाहूंगा इसमें कोई भी डिप्लोमा नहीं मांग रहे, चाहे पैट हो चाहे कुछ भी हो, इस वैकेंसी में कोई सा भी डिप्लोमा नहीं है सिवाय ट्वेल्थ के। ट्वेल्थ पास आप हो तो बस आप इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। दसवीं में चाहे कितने में भी ग्रेस हो, कितने में भी फेल हो, इंटर में केवल पास का रिजल्ट हो, इंटर में भी अगर एक दो विषय में फेल हो लेकिन रिजल्ट में ऑल टोटल आपका अगर पास लिखा आ रहा है तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। डॉक्यूमेंट में कोई भी कमी है या कोई सी भी आपकी अदर क्वेरी है, मैंने वीडियो सभी की कवर करी है, आपके टाइम टेबल से ले तक हर एक चीज, सब्जेक्ट और टॉपिक वाइज सिलेबस पे वीडियो कवर करिए। हर एक टॉपिक अगर आप मेरी वीडियो सेक्शन में जाएंगे तो मैंने हर एक टॉपिक क्लियर किया है। अंत में अगर मेरी आपको वीडियो पसंद आती है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब के साथ अपने भाई को सपोर्ट जरूर कीजिएगा। अगर मुझसे जुड़ना है, मुझसे बात करनी है, पर्सनली बात करनी है तो मैं अपना नंबर दूंगा और वो बात मुझसे रात के आठ बजे के बाद करेंगे। TELEGRAM लिंक और इंस्टा लिंक आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा, उसमें आप सभी लोग मुझसे फॉलो कर सकते हैं। अंत में जय हिंद साथियों।